Hello and welcome to Bollywoodwallah. I am Sonup. दोस्तों, आप लोग मांग रहे थे The Outlaws नाम के इस Korean फिल्म का review. दोस्तों, सबसे पहली बात बता दूं, बहुत रिपोर्ट्स ऐसे चल रहा है कि ये फिल्म से इंस्पायर हुआ है राधे। अब इंस्पिरेशन है या रीमेक है वो तो राधे फिल्म देखने के बाद ही पता चलेगा। लेकिन अगर मैं Outlaws के बारे में बात करूँ दोस्तों, सबसे पहला तो सुपर्ब एक्शन लगा इस फिल्म में मुझे, आउटस्टैंडिंग एक्शन यार, very very good action, very well shot action scenes. और दूसरा जो हीरो वर्सेस विलन स्टोरी है उसको भी बहुत ही बेहतरीन अंदाज में दिखाया यार। इनफैक्ट इसमें मुझे विलन इतना पावरफुल लगा कि एक्चुअली वही लीड में लगा यार। एक्चुअली आप अगर देखोगे नॉर्मली एक हीरो वर्सेस विलन स्टोरी में हीरो लीड में होता है और विलन तो विलन होता है यार, उसको उतना प्रोमिनेंस नहीं मिलता है जितना हीरो को मिले। लेकिन इसमें विलन जो है यार वो तो पूरा बाजी मार के लेके गया यार, पूरा स्पॉटलाइट खा लिया उसने, पूरा सीन्स ऑथर बैक्ड रोल था उसका। एंड जो कास्टिंग हुआ है, जो एक्टर ने वो विलन का रोल निभाया, is just simply outstanding. और जिस तरह से लिखा गया वो विलन का रोल, सबसे पहली बात तो he will send shivers down your spine with his villainy, with his violent brutal behaviour यार। जिसको भी देखता है यार उसको चाकू से खट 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 क्या मारता है, या फिर एक्स लेके जो अटैक करता है वो, वो एक्शन आप देखो यार। एक फंक्शन में जाके एक्स लेके सबको वो जब मारने लगता है, क्या शूटिंग किया है, पूरा वन टेक में ऑलमोस्ट शूट किया वो पूरा, पूरे, पूरे एक्शन सीन को, और क्या कोरियोग्राफी एक्शन का यार। And the villain <laughs> with his violent brutal behaviour, he will indeed send shivers down your spine, but at the same time he will also evoke hatred. आपको गुस्सा आएगा, डर भी लगेगा उसको देख के, उसका बिहेवियर देख के, लेकिन गुस्सा भी जरूर आएगा और आपको ऐसा लगेगा यार इसको कोई पकड़ के मारता क्यों नहीं है यार, इसको जेल में डालना चाहिए, वेयर is the police. और फिर उसके बाद पुलिस का जो एंट्री है, अपना जो, अ, हीरो है इसमें यार, <laughs> उसका एकदम मसालेदार एंट्री था यार, एकदम सुपर एंट्री लगा। उसके बाद जिधर भी जाता है वो भी दे धनाधन दे धनाधन, एक पंच से लोगों को गिरा देता है, एक झापड़ से लोगों को गिरा देता है, पूरा एकदम मसाला। ये Korean मसाला आप बोल सकते हैं, जिसमें रियलिज्म का वो टच है, स्लो मोशन शॉट्स बिल्कुल नहीं है, everything shot in real time, तो वो देखने में मजा आया। But ultimately the hero versus villain story with superb action really makes the Outlaws a worthy watch यार। मजा आ गया, <laughs> एकदम मजा आ गया दोस्तों देख के। और स्टोरी स्क्रीन प्ले जिस तरह से चलता है, इट्स वेरी वेरी एंगेजिंग। कहीं पर भी ऐसा नहीं लगा कि स्टोरी डिप हो रहा है, टेम्पो डिप हो रहा है। I really enjoyed The Outlaws. अगर दोस्तों Outlaws का ही रीमेक अगर राधे है तो होप अच्छा रख सकता है, बट उसी तरह रीमेक करना पड़ेगा यार। अगर मसाला वसाला डाल के कुछ और किया है तो वो, वो फिर I don't know I mean कैसा लगेगा। बट Outlaws को मैं दूंगा 3.5 टू 4 स्टार्स, रियली लव्ड it. बस एक चीज मेरे को समझ में नहीं आया The Outlaws में यार, इसमें पुलिस के पास और गुंडों के पास बंदूक क्यों नहीं था? चलो गुंडों को छोड़ो, एटलीस्ट पुलिस के पास तो बंदूक होना चाहिए ना। नो गन्स, गन्स तो देखा ही नहीं यार। <laughs> उनके पास ना लाठी भी नहीं है, सिर्फ हाथ है, और गुंडों के पास तो एक्स और नाइफ है यार। But anyways it was highly effective, the kind of violence that they showcased in their action scenes, हिला के रख दिया। 3.5 to 4 stars, that's my rating. अगर आप लोग ने देखा है Outlaws तो मुझे बताना आपका क्या टेक है इस Korean फिल्म को लेकर। चलिए दोस्तों, for the moment it's time for me to say tata.